एक फरवरी को मोधी सरकार का बजट पेश होगा जिसमें किसानों को बड़ा तोफ़ा मिलने के उम्मीद है बजट में पिम किसान सम्मान निधी योजना के तहट पैसा बढ़या जा सकता है अभी इस योजना के तहट किसानों को सालाना 6,000 रुपए मिलते हैं जिसी बढ़ा कर 9,000 रुपए किया जा सकता है सूत्रों का दावा है कि सरकार PM किसान सम्मान निधी योजना के तहट मिलने वाले पैसों में सीधे 50% की बड़ोती कर सकती है रिपोर्ट की माने तो PM किसान सम्मान निधी योजना के तहट किसानों को साल भर में 3 किष्टें दी जाती है सरकार हर 4 महने में 2,000 रुपए देती है ये पैसा किसानों के खातों में ऑनलाइन ट्रांसफर किया जाता है किसानों को तीन किष्टों के जरीए साल भर में 6,000 रुपर दिये जाते हैं सरकार जिसे बढ़ाकर 9,000 रुपर तक कर सकती है अभी तक ऐसी खबरे आ रही थी कि सरकार 8,000 रुपर बढ़ा सकती है लेकिन सूत्रों की मायने तो सरकार PM किसान स्कीम में 50 फीजी तक की बढ़ोतरी कर सकती है PM किसान सम्मान दिक केंदर सरकार की स्कीम है जिसका एलान साल 2019 के अंतरिम बजट में हुआ था सरकार की इस इसकीम की सोलवी किष्ट इस साल फरवरी से मार्ज की भी जारी होने की उम्मीद है सरकार ने इसकीम की पंदलवी किष्ट पिछले साल नौंबर में ट्रांसफर की थी इस स्कीम को छोटे और सीमान्त किसानों की आये में बढ़ोत्री के मकसद से सरकार ने शुरू किया था जो शुरुवात से ही काफी लोग प्री रही है इस योजना के तहट सरकार ने पिछले बजट में पीम किसान पर 60,000 करूट उपे खर्च किये थे हलांकि अगामी अंत्रिम बजट में इस स्कीम के लिए आवंटन बढ़ाया जाने के उम्मीद है इसके अलावा फसल बीमा और ग्रामीर रोजगार योजना के लिए भी रखम में बढ़ोत्री के आसार है पीम किसान सम्मा निदी योजना का लाप उठाने के लिए किसानों को कुछ शर्तों को पूरा करना होता है जो किसान इन शर्तों को पूरा करते हैं उनको इस योजना का लाप सिर्फ किसानों को मिलता है अगर कोई इंजीनियर, CA, डॉक्टर जैसे प्रोफेशन में है तो वा PM किसान योजना का लाप नहीं उठा सकता है अगर किसी सीनियर, सिटीजन को 10,000 रुपस जादा की पेंशन मिलती है या कोई सरकारी नौकरी से रिटायर कर्मचारी है तो वो भी इस स्कीम का फायदा नहीं उठा सकते है इस योजना के थायत एक परिवार का एक सदसी लाप उठा सकता है साल 2024 चुनावी साल है, देश में लोक्च सवा चुनाव होने है जिसे देखते हुए एक फरवरी को पूरे बजट के बज़ाए अंतरिम बजट पेश किया जाएगा जो मोधी सरकार के कारेकाल का आखरी बजट होगा केंद्री वितमंत्री निर्मला सीता रमन बजट पेश करेंगी इसी के साथ उनके नाम एक रिकॉर्ड भी दर्ज हो जाएगा ये बजट पेश करते ही निर्मला सीता रमन छटा बजट पेश करने वाली पहली महिला वितमंत्री बन जाएगी साथ ही वो पूर्व वित्मंत्री मोरार्जी देशाई की बराबरीव कर लेंगी इस खबर को लेकर आपका क्या कहना है हमें कॉमेंट करके ज़रूर बताएं और ऐसी खबरों के लिए बने रहिए निउस एट इन इंडिया ओजनल्स के साथ